हाई मैं हूँ MSG यानि गुर्मीत रामन सिंग इंसा और आप मेरे साथ मुझे देख रहे हैं T-Series ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे बहुत अच्छा सफर रहा MSG 2 का क्योंकि MSG 1 जैसे ही हमने अपने शुटिंग कंपलीट की तो हमने कंपनी को बोला क्या हम सेकिन बुवी कर रहे हैं आप करेंगे क्या तो हम बोला येस हम ही करेंगे तो हम उसी समय चलेंगे वो पोस्ट प्रडक्शन के लिए कंपनी को सौंप तो जैसे ये शूट करने गए और कंपनी ने दिखाया कि गुरुजी कैसी जगा चाहिए क्योंकि रियल बेस स्टोरी थी तो हमें एक खंडरदार एक किला नजराया तो हमने का ये किला ठीक है पर बाद में पता चला कि वो एशिया का मोस्ट हॉंटेड किला है भानगड का क तो हम वहां रुगे कि यहां शेयत कोई सौंग हो सकता है चलो चेक करें तो गए तो उनके ओनर बैठे थे मालिक थे हमने पूछा यहां बाद कड़का किला कितनी दूर पर क्या करने जा रहे हो हमने का वह शूटिंग करें कि शूटिंग वह एक दम पीछे गया हमने क्या हो हो गया कहता वहां मत चाहिए आप कोई पिक्चर लेंगे आपके पीछे चार चार पांच पांच भूत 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 निया खड़े नजर आएंगे तो हमने डिरेक्टर को हंसती हुए का जो जूनियर आर्टिस्ट है उनको नहीं लेके जाते काम हम कर लेंगे और पीछे भू सेंकडो साल पुराने खंडर और वो ऐसे देखने में जैसे दिखाते हैं ड्रावना पंसब था लेकिन हम रात को प्रमिशन के साथ वहां रहे और जो हमने देखा वहां बंदर थे लंगूर थे उल्लू चमगादर चीते तक भी थे लेकिन भूत कहीं भी नहीं मिला क्योंकि वह हमारे धर्मों में लिखा है वेदों में भी लिखा है कि भूत इस धर्ती पर होते ही नहीं है वो तो रोहानी मंडलों पर उपर होते हैं उनको सजा होती है तो यह चीजे जब हमने वहां रहे और लोगों का भी डर चला गया और हमें बड़ी खुश हुई कि आसपास के गाउं में भी लोग भूत परेज से डरना बंद हो गए शुटिंग तो हुई हुई और साथ में समाज का कारह भी हो गया मुजिक हमने गाया और यह शुवर की किरपा है कि हम एक ही साथ छे के छे सॉंग हमने जाके स्टूडियो में रिकॉर्ड कर दी और जैसे शुटिंग करते थे तो बीच में कुछ टाइम मिलता था जैसे हमने शुट किया पूरा सीन हो गया उसके बाद चेंज करना है जगा थोड़ा चेंज करना है तो उसमें दो घंटे लगेंगे गंटा लगेगा ऐसा लगा तो फिर हमने का ठीक है आप चेंज कीजिए और वहां कंप्यूटर पे बच्चे लोग त्यार बैठे होते थे सब लोग तो हम वहां जाते इनको बजाके की पैड़ है यह सब कि बेटा यह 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 चीजें इसमें डालनी है आपने यहां से यह करना है तो इनको पूरा कंपोज करके बताते कि ऐसे ऐसे तो आप त्यार करके रखना हम जब फिर आएंगे तो ऐसे ऐसे शूट भी होता रहा और मुजिक कंपोज भी होता रहा तो यह शूर की किरपास से बना व तो इतने लोगों को एक साथ डांस करवाना हमने कोरियोग्राफर जो थे उन से बोला कि बेटा आप करवाएं तो के लागे गुरुजी हाथ जोड़के आपको तो मैं करवाओंगा जो साथ में लड़के उनको भी करवा लूँगा लेकिन ये एक लाग पचेतर हजार ना ना म तो हम पिर उनको बताते चले गे कि उनको शान्त करा और बोला कि जैसे हम करेंगे आपने वैसा करना है तो हम वैसे करते रहे लाइट-बंद की जगाना है ये एक्षण करना है वो करना है तो हो करते चले गए तो एक लाहiiii qui 17,000 लोगों ने एक साथ डांस किया, वो एक सुमुंदर लग रहा था, सुमुंदर की लहरे उठ रही हैं, और वो जो मुंबई के कुरूब हैं, पर जितने भी वहाँ गए थे, वो कहते हैं, गुरुजी शुट बाद में कर लें, एक अबर हम देख लें, सपने में भी ऐसा न कंटे, continue dance, तीन रात चला, तो फिर ये बहुत बड़ा सौंग है, जो आप लोग देखेंगे, तो हमें लगता है आपको बहुत पसंद आएगा, एक केरला का एरिया था, यहां हमने सीन वादियों में सौंग वहाँ फिलमाया था, और बाकी कुछ जो सीन है, वो हर्याना में हमने सरसा में आशर में भी इसके किये हैं, काफी इस मेसेज में चेंज है, पहले में जैसे ड्रग था, या मास अंडा था, वो सारी चीज़ें थी, और इसमें बूत परेत हैं, दूसरा है कि छोटी उमर में शादी करने से क्या तो वो नहीं करना चाहिए, लड़ाई जगड ना हिंदू बुरा है, ना ही सिकिसाई मुसल्मान बुरा है, बुराई पर उतराए वो इनसान बुरा है, तो लोगों को बड़ा पसंदारा है, यह ज़्यादा तर्ट्यू स्टोरी है, हम 2000 में अदिवासियों में गए थे, नंगे रहना, कच्चा मास खाना, और लड़ाई जगड़ा उनके आम था, तीन-चार दिन में एस्वी साव ने बताया, दो कतल हो जाते हैं वहाँ, इतनी जगड़ा रहता था, तो भूतो परितों का साया, 12-13 साल के बच्चे भाग जाते थे, उनके बच्चे होते थे और फिर शादियां होती थी, और लड़कियां 20-40 परसेंड मर जाती थी, तो वो पूरा चेंज किया, वो लोगों को हमने पूरा चेंज किया भगती से, क्योंकि फाइट और स्टन्ट सीन फिल्म में एड किये गए, यह रियल नहीं है, बाकी सब ज़्यादा तर रियल स्टोरी है, कुछ-कुछ एड उसमें किया गया है, स ऐसे वो तीर लेके आजाते थे, जैर बुझे, पेड़ों पे चड़ जाना, उनके लिए ऐसे होता है, जैसे बंदर चड़ जाता है, ऐसे भागे, एक पल में उपर चड़ जाते थे, और वहाँ पत्थर या तीर तियार रहते थे, तो आज वहीं लोग चेंज हो गए हैं, तोटली, और आज वो सभ्य समाज का हिस्सा है, हमने वहाँ स्कूल खोले, तीन सो आदिवासी बच्चे वहाँ पढ़ते हैं, और वही आदिवासी जैसे हम लोग हैं, वैसी शादिया करते हैं, और लड़कियां भी ठारा साल से पहले शादी उनके नहीं करते अब, शिराब का डिजाइन हमने किया, फाइट MASTER ने किया सब करवाया, लेकर डिजाइन हम उनके साथ बैठ के किया करते थे, इसमें एक स्टंट ऐसा भी है कि मल्क हम योगा में बोलते हैं कि एक स्टेक होती है, उस पे आसन कीया जाते हैं, तो हमने एक लड़के को गूंडे को पकड़े उसका सिर पकड़के अपने पाउं से फाइट किया ऐसे 90 डिग्री खड़े होके तो वह अपने आप में एक बड़ा मुश्किल लग रहा था कि ऐसे कैसे होगा पॉसिवल लेकिन वह सीन हुआ और वह हमें लगता है कि नई फाइट है उससे देखेगा और उस तरह का योगा अ पाइट दूम्दाम्जे अबाड दूम्दाम्जे अबाड दूम्दाम्जे